नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों पुर्निमा बहुत ही निकट है और पुर्निमा का समय और सभी परकार से दिनांग और उचित समय हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं और दोस्तों हम ये बताने वाले हैं कि मई 2020 की पूर्णिमा पर क्या चंदर गरहन पढ़ने वाला है या नहीं पढ़ने वाला है या किशी ओर परकार का गरहन मई के महिने में है तो वो भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं तो प्लीज आप ये वीडियो आखिरी तक आवशे ही देखें और दोस्तों नए मैं मानों से हमारी पीस्फुली रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे दिये गए बेल आइकन से आप हमारा चैनल कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो आते हैं उसकी जानकारी सबसे पहले आप ही को मिलें दोस्तों बात कर लेते हैं पुर्निमा की दोस्तों पुर्निमा का सही समय होने वाला है 6 मई 2020 और 7 मई 2020 के बीच दोस्तों पुर्निमा का प्रारंब होने का समय आप ध्यान से सुन ये पुरनिमा सुरू हो जाएगी 6 माई 2020 को शाम के 7 बजकर 45 मिनट पर पुरनिमा सुरू हो जाएगी और दोस्तों ये पुरनिमा चलने वाली है 7 माई 2020 को शाम के 4 बजकर 15 मिनट तक दोस्तों पूरनिमा का समय आप ध्यान से दोबारा सुन लीजिए हम आपको समय दोबारा बता रहे हैं पूरनिमा सुरू हो जाएगी 6 माई 2020 को शाम के 7 बजकर 45 मिनट पर और ये समाप्थ हो जाएगी 7 माई 2020 को शाम के 4 बजकर 15 मिनट पर दोस्तों दिनांक जो होगी पुर्निमा की वो होगी 7 मई 2020 तो 7 माई 2020 को ही पुर्निमा मनाई जाएगी और दोस्तों आभी बात कर लेते हैं चंदर ग्रहन की तो चंदरगरहन जैसा कि आप जानते हैं कि हमेशा ही पुरनिमा को होता है और 7 मही 2020 को पुरनिमा है दोस्तों इस पुरनिमा पर चंदरगरहन तो नहीं है लेकिन आने वाली अगली पुरनिमा पर चंदरगरहन आवश्य ही है दोस्तों आने वाली अगली पांच जून को चंदरगरहन पढ़ने वाला है तो आप उसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब रखिए ताकि हम आपको सबसे पहले बता सकें कि चंदरगरहन शुरू हो चुका है दोस्तों आप अपने सहर का नाम नीचे कमेंट बोक्स में अभी लिख दीजिए ताकि आने वाला अगला चंदरगरहन जो की बहुत ही निकट है उसका सही समय हम आपको सबसे पहले बता सकें तो तुरंत ही अपने सहर का नाम नीचे कमेंट बोक्स में लिख दें दोस्तों आपका कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट में आवश्य ही लिखें और अपने सहर का नाम भी आवश्य ही लिखें तो इस वीडियो पर आने का आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और दोस्तों चंदरक्रहन का बिल्कुल सही समय जानना है आपको आपके सहर का तो सबसे पहले अपने सहर का नाम आवशे ही लिख देना कमेंट बोक्स में ताकि हम आपकी मदद अच्छी परकार से कर सकें धन्यवाद